Hello friends, welcome to Avsar academics. आज हम अपने Political Science 11th क्लास का फोर्थ चैप्टर करेंगे, Executive. ठीक है, Executive पूरा ये चैप्टर करने से पहले थोड़ा सा इस बारे में बात कर लेते हैं कि ये होता क्या है। देखिए, गवर्नमेंट की जो है तीन सेक्शंस होते हैं या तीन ब्रांचेस आप कह सकते हैं, जिसमें क्या होता है, लेजिस्लेचर, Executive और जुडिशरी। ये तीनों मिलके जो है वो देश की सरकार, देश का शासन जो है वो चलाते हैं। इसमें जो लेजिस्लेचर होता है, लेजिस्लेचर का मतलब पूरा पार्लियामेंट जो कि कानून बनाता है, जो लॉ मेकिंग का काम करता है। जब लॉ मेक हो गए, बना दिए पार्लियामेंट ने, उसके बाद उसको एग्जीक्यूट कौन करेगा, मतलब बनाने के बाद उसको लागू करने का काम किसका है, तो वो काम होता है Executive का। मतलब जो कानून बन गए उनको आगे लागू करना, एग्जीक्यूट करना, वो करता है Executive. जैसे मान लीजिए स्कूल में आपको कोई प्रोजेक्ट दिया जाता है कि कोई फंक्शन है, उस फंक्शन में आपको कहा जाता है कि भाई फैंसी ड्रेस कंपटीशन होनी है या किसी भी तरह का कोई हाउस में कंपटीशन है, तो वो बता दिया जाता है, टीचर तो आपको बता के चली जाती है कि इस डेट को ऐसे ऐसे होगा, ये ये टर्म्स कंडीशंस हैं जिनमें ये किया जाएगा। उसके बाद उसको एग्जीक्यूट आगे कैसे करना है वो बच्चों के ग्रुप बना दिए जाएंगे, वो ग्रुप में डिसाइड करेंगे कि ये बंदा जो है वो स्क्रिप्ट लिखेगा, ये बंदा ये बाहर से सामान लाएगा, दूसरा बंदा ये काम करेगा, तो उस सबको एग्जीक्यूट करने का काम वो आगे बच्चे करेंगे। तो इसी तरह से जो कानून बनाने का काम है वो लेजिस्लेचर करती है, उन कानूनों को फिर आगे लागू करने का काम जो है वो Executive करती है। अब आ गया तीसरा पार्ट जो होता है जुडिशरी। जुडिशरी का क्या काम होता है, देखिए कानून बन गए, कानून लागू भी हो गए, अब अगर उन कानूनों को कोई तोड़ता है तो उसको तोड़ने के बाद क्या होगा, तो उसको तोड़े तोड़ा ना जाए और अगर तोड़ दिया है तो उसको सज़ा देने का काम वो करती है जुडिशरी। अब हम ये फोर्थ फिफ्थ सिक्स चैप्टर में अलग अलग इनको डिटेल में पढ़ेंगे, Executive, लेजिस्लेचर और जुडिशरी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Executive की। मैंने आपको बता दिया Executive का क्या मतलब है। Executive का मतलब होता है वो पार्ट गवर्नमेंट का और आगे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ का जो कानूनों को इम्प्लीमेंट करने का काम करते हैं। ठीक है, अब चलिए डिटेल में पढ़ते हैं। इसका Introduction में क्या पढ़ेंगे कि executive is the branch of government responsible for the implementation of laws and policies adopted by the legislature. यही मैंने आपको बताया कि लेजिस्लेचर जो भी लॉज और पॉलिसीज़ बनाती है, उनको अपनाती है, उनको आगे लागू करने का, एग्जीक्यूट करने का, इम्प्लीमेंट करने का काम होता है Executive का। अब Executive भी जो है वो दो हिस्सों में आप उसको समझ सकते हैं कैसे। एक Executive का पार्ट हो सकता है पीएम, प्रेसिडेंट और मिनिस्टर्स। ठीक है, वो इसमें क्या हो गया, जैसे कि पीएम, पीएम हो गया प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर तो उसकी कैबिनेट, जिसमें कैबिनेट का मतलब जिसमें मिनिस्टर्स होते हैं, आपने कई बार सुना होगा होम मिनिस्टर, रेल मिनिस्टर, इस तरह के अलग अलग मिनिस्टर होते हैं, सब अपनी अपनी मिनिस्ट्री देखते हैं, उससे रिलेटेड लॉज को बनाते हैं। तो इनको इनको बोला जाता है पॉलिटिकल Executive. ठीक है, इनका क्या काम होता है? Overall responsibility of government policies, मतलब गवर्नमेंट की जो भी पॉलिसीज़ बनेंगी उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होगा। मान लीजिए इन्होंने कोई कानून बनाया है, सरकार ने कोई लॉ बना दिया, तो उसके बाद अगर वो अच्छा निकला है या बुरा निकला है, जनता को पसंद आया है या जनता को पसंद नहीं आया, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होगा? उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे ये लोग, पीएम और उसके मिनिस्टर्स, कैबिनेट जिसने वो कानून बनाया है। तो इनको बोला जाता है पॉलिटिकल Executive, जो कि पाँच साल के लिए आते हैं, इनको चुन के भेजा जाता है, ये पाँच साल के लिए अपनी सरकार बनाते हैं। वो सरकार उससे पहले भी गिर सकती है किन्हीं कारणों से, नहीं तो पाँच साल तक रहती है, दोबारा अगर फिर से चुन के आ जाते हैं दूसरी फिर से सरकार बनती है। तो इस तरह से इसको बोला जाता है पॉलिटिकल Executive. अब दूसरे कौन से होते हैं, जो होते हैं सिविल सर्वेंट्स। सिविल सर्वेंट्स मतलब जैसे कि आईएएस होते हैं, आईपीएस होते हैं और, और जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते हैं, जो कि रियलिटी में जो इनको एग्जीक्यूट करने का काम होता है, जो ये लॉज बने हैं उनको रियलिटी में जो एग्जीक्यूट कर रहे हैं, जो डे टू डे का काम कर रहे हैं, वो कौन कर रहा है? वो तो यही लोग कर रहे होते हैं। और ये क्या होते हैं, ये परमानेंट होते हैं, इनको हटाया नहीं जाता, ऐसे पाँच साल में ये हट नहीं जाते हैं। ये तो जितने टाइम भी इनका जॉब का ड्यूरेशन है उतने टाइम रहेंगे, सिक्सटी ईयर्स या सिक्सटी फाइव ईयर्स जब तक इनकी ड्यूरेशन है तब तक ये लोग रहते हैं। तो इनको क्या बोला जाता है, परमानेंट Executive. ये किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? Responsible for day to day administration. ये डे टू डे के एडमिनिस्ट्रेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। मान लीजिए कोई काम कहा गया है, कहीं पर बता दिया गया है कि इस गांव में इतने किलोमीटर की सड़क बनानी है और वो वहाँ के डीएम को बोल दिया गया है, ठीक है, वहाँ का जो आईएएस है उस इलाके का उसको बोल दिया, उसने अपने आगे लोगों को बोल दिया कि दो महीने के अंदर इतनी सड़क बनानी है। अगर वो नहीं बन पा रही है तो उसके लिए टाइम ज़्यादा लग रहा है, तो उसके लिए फिर ये लोग रिस्पॉन्सिबल होंगे, फिर ये मिनिस्टर्स इनसे पूछेंगे। तो ये डे टू डे के काम के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। और जो ये पॉलिटिकल Executive है, पीएम और उसके मिनिस्टर्स हैं, वो किसके लिए होते हैं? वो पॉलिसीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं जनता के सामने। ठीक है, तो ये Executive है दो तरीके से। देखो इसको समझना ज़रूरी है, तभी आप Executive को आगे समझ पाएंगे। ठीक है, ये हो गया Executive. अब आता है डिफरेंट टाइप ऑफ Executive. देखिए पूरी दुनिया में अलग-अलग कंट्रीज़ हैं और सब देशों में एक तरह की Executive नहीं होती है, अलग-अलग तरह से सरकारें बनती हैं, अलग-अलग तरह से कानून बनाए जाते हैं, उनको एग्जीक्यूट किया जाता है। तो वो कौन-कौन से तरीके हैं, कौन-कौन सी तरह की सरकारें होती हैं और Executive होते हैं, वो अब हम देखेंगे। तो डिफरेंट टाइप ऑफ Executive कौन सी है? एक तो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ Executive होती है, एक सेमी प्रेसिडेंशियल सिस्टम होता है और एक प्रेसिडेंशियल सिस्टम होता है। अब हम सबसे पहले पढ़ते हैं पार्लियामेंट्री सिस्टम। पार्लियामेंट्री सिस्टम में क्या होता है? Head of the government is usually known as PM, जो हेड ऑफ द गवर्नमेंट होगा। देखिए इस बात को बहुत अच्छे से ध्यान रखिए, बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं।
अगर क्वेश्चन आएगा कि हेड ऑफ द गवर्नमेंट कौन होता है या हेड ऑफ द स्टेट, इन दो बातों में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो अभी मैं आपको जो भी बताऊंगी ध्यान से सुनिएगा कि हेड ऑफ द गवर्नमेंट जो होगा, मतलब सरकार का जो हेड होगा वो ज़्यादातर होता है पीएम, जो पार्लियामेंट्री सिस्टम वाली कंट्रीज़ हैं। इसके बाद he is the leader of the majority party in the legislature, मतलब लेजिस्लेचर में, संसद में जो पार्टी जीत के आती है, जो मेजॉरिटी से आती है, उनके नेता जो होता है उसको जो है पीएम बनाया जाता है ज़्यादातर, तो वो होता है मेजॉरिटी पार्टी का लीडर। इसके अलावा he is accountable to the legislator लेचर, मतलब लेजिस्लेचर के लिए अकाउंटेबल होता है, मतलब कि लेजिस्लेचर में जैसे आपने देखा होगा कि पार्लियामेंट के सेशंस जब चल रहे होते हैं, क्वेश्चन किया जाता है, बार बार कहते हैं कि पीएम से ये सवाल करेंगे, वो सवाल करेंगे, आपने ये क्यों नहीं करा, वो क्यों नहीं करा, मतलब पी लेजिस्लेचर में जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं या दूसरी पार्टीज़ हैं, वो जो भी क्वेश्चन करती हैं वो पीएम को से करती हैं, क्योंकि वो रिस्पॉन्सिबल है अपने बनाए गए सारे लॉज के लिए, तो वो अकाउंटेबल है लेजिस्लेचर के लिए। The head of the state may be, अब इनमें हेड ऑफ द स्टेट क्या होता है, वो दो तरीके से हो सकता है। देखिए हेड ऑफ द गवर्नमेंट तो पीएम होगा, हेड ऑफ द स्टेट क्या होगा, हेड ऑफ द स्टेट होगा या तो मोनार्क होगा या तो प्रेसिडेंट होगा। मोनार्क का क्या मतलब है, वो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की होगी। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का क्या मतलब होता है कि कॉन्स्टिट्यूशन से वो देश चल रहा होगा, नाम के लिए वहाँ पर राजा रानी होंगे। जैसे कि आपने देखा होगा कि इंग्लैंड, यूके में क्या होता है, वहाँ पर जो वहाँ की महारानी एलिजाबेथ है उनके नाम पर सारा शासन चलाया जाता है, लेकिन वो सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है, बाकी काम सारा वो नहीं कर रही होती हैं, वो सिर्फ कहने के लिए वहाँ की जो स्टेट की हेड है वो वो है। तो ये कौन कौन से देश हैं, जैसे कुछ कनाडा है, जापान है, जापान में भी किंग होते हैं, और यूके मैंने आपको बता दिया वहाँ पर क्वीन होती है। तो ये सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है, वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन से देश चलता है, नाम के लिए राजा रानी होते हैं। तो इन वाले पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में ये होता है। इसके अलावा दूसरा क्या होता है, प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट क्या होते हैं, पार्लियामेंट्री रिपब्लिक। पार्लियामेंट्री रिपब्लिक मतलब जहाँ जो देश रिपब्लिक होते हैं, मतलब वहाँ के जो हेड ऑफ द स्टेट होता है वो किसी भी हेरिडिटी से नहीं आता है, वो जनता के द्वारा चुना गया होता है, वो किसी राजा रानी के बच्चे नहीं होते हैं, तो उनको बोला जाता है पार्लियामेंट्री रिपब्लिक। जैसे इटली, जर्मनी, इंडिया। जैसे हमारे यहाँ पर क्या होता है, हम एक रिपब्लिक है, हम ट्वेंटी सिक्स्थ जनवरी को रिपब्लिक डे मनाते हैं ना, इसीलिए मनाते हैं कि उस दिन हमारा देश रिपब्लिक बन गया, कॉन्स्टिट्यूशन लागू हो गया था, और हमारे देश का जो हेड ऑफ द स्टेट है वो प्रेसिडेंट है, और प्रेसिडेंट जो है वो किसी राजा रानी का बच्चा नहीं है, उसको भी इनडायरेक्टली जनता के द्वारा ही चुना जाता है। तो ये है पार्लियामेंट्री सिस्टम जिससे कि Executive होती है। दूसरा आता है सेमी प्रेसिडेंशियल सिस्टम, मतलब सेमी है मतलब मिला जुला होता है। Has president as head of the state, इनके यहाँ पर जो प्रेसिडेंट होता है वो हेड ऑफ द स्टेट होता है। Has a PM as head of the government, head of the government जो होता है वो पीएम होता है इनके यहाँ पे।
PM and his council is accountable to legislature. PM और उसकी काउंसिल जो है वो लेजिस्लेचर के लिए अकाउंटेबल होती है, मतलब लेजिस्लेचर में जो बाकी लोग होंगे क्वेश्चन करेंगे वो पीएम और उसकी काउंसिल से करेंगे। इसके एग्जाम्पल है जैसे कि फ्रांस, रशिया, श्रीलंका, तो ये इसके एग्जाम्पल हैं। अब थर्ड नंबर पे आता है प्रेसिडेंशियल सिस्टम ऑफ Executive. जैसे कि इन देशों में क्या होता है, देखिए ये बिल्कुल अलग है, ये आपको फिर भी मिलते जुलते लगे होंगे, ये बिल्कुल अलग है। इसमें क्या होता है, president is head of the state. Head of the state कौन होता है? प्रेसिडेंट होता है। He is also the head of the government. देखिए ये बेसिक अंतर आ गया अब इन दोनों में और इसमें, कि इसमें हेड ऑफ द स्टेट भी प्रेसिडेंट होता है और हेड ऑफ द गवर्नमेंट भी जो होता है वो प्रेसिडेंट होता है। The president is usually directly elected by the people. उसमें आपने देखा कि जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में तो डायरेक्टली इलेक्ट नहीं करते हैं प्रेसिडेंट को, लेकिन जो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है वहाँ पर डायरेक्टली जनता अपने प्रेसिडेंट को चुनती है। जैसे कि आपने यूएस में देखा होगा, वहाँ पर दो लोग खड़े होते हैं, उन दो में से किसी एक को जनता चुनती है। दोनों वहाँ पर दो ही पार्टी है, टू पार्टी सिस्टम है, दोनों पार्टी के एक एक बंदा जो है प्रेसिडेंट के लिए खड़ा होता है, उनमें से एक जीत जाता है जिसको कि प्रेसिडेंट बना दिया जाता है। तो यहाँ पर डायरेक्टली जनता उसको चुनती है। He is not accountable to legislature. देखिए मेन डिफरेंस आ गया इनमें कि बाकी सब में जो है पीएम जो है, जो हेड ऑफ द गवर्नमेंट है, वो अकाउंटेबल होता है लेजिस्लेचर के लिए, मतलब लेजिस्लेचर में कोई भी क्वेश्चन किया जाएगा वो पीएम से किया जाएगा। लेकिन यहाँ पर हेड ऑफ द गवर्नमेंट जो है वो प्रेसिडेंट है और लेकिन वो अकाउंटेबल नहीं है लेजिस्लेचर के, मतलब लेजिस्लेचर उनसे कोई क्वेश्चन नहीं की जा कर सकती। क्यों? इसका मतलब क्या हुआ कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में प्रेसिडेंट बहुत पावरफुल होता है, उसके पास बहुत सारी पावर्स होती हैं और लेजिस्लेचर उसको क्वेश्चन नहीं कर सकती। इसका एग्जाम्पल क्या है, जैसे यूएस और ब्राज़ील। तो ये आपको मैंने बता दिया Executive क्या होती है और सारी दुनिया में किस किस टाइप के Executive होते हैं। तो आपको समझ आ गया होगा। अगर कुछ भी अ, समझ नहीं आया तो आप प्लीज़ क्वेश्चन कर लीजिएगा। Thank you very much.